अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Students Platform. Viewers, आज हम पढ़ेंगे soc 401 के लेसन नंबर 15 को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। किनशिप एंड डिसेंट, ये पिछले ही लेसन का पार्ट है जो आगे चल रहा है। इसके अंदर हम पढ़ेंगे ट्रेसिंग डिसेंट को। इसके अंदर एक ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है एमसीक्यूज़ के हवाले से कि सिक्सटीन परसेंट, सिक्सटी परसेंट जो कल्चर है ना वो यूनिलीनियल होता है दुनिया का। यूनिलीनियल मतलब बंदे को अम्मी और अब्बू दोनों साइडों से पहचाना जा सकता है। किनशिप ऑर्गेनाइजेशन के अंदर डिफरेंट ग्रुप्स हैं, इनको देख लेते हैं। पहला है लीनिएज। लीनिएजेस कौन लोग होते हैं? मतलब जो अपने वालिद को जानते हैं, उनके वालिद को जानते हैं, उनके वालिद को जानते हैं। जो लोग अपने आबाओ अजदाद के बारे में जिनको नॉलेज होता है ना, अंसेस्टर्स को जानते हैं जिन्होंने, उनको कहते हैं लीनिएज। और क्लैंस वो लोग होते हैं जिनको आपस के रिलेशन का तो पता होता है कि पता है हम बहन भाई हैं या मियाँ बीवी हैं, लेकिन इनको अपनी फैमिली के रिलेटेड जो है ना मज़ीद कुछ नहीं पता होता, अपने इनको अपने आबाओ अजदाद के रिलेटेड पता नहीं होता, इनको क्लैंस कहते हैं। फ्रेटरीज वो लोग होते हैं कि जब दो तीन या मुख्तलिफ क्लैंस मिल के रहने लग जाते हैं, इसको इसको फ्रेटरीज कहते हैं। और मोइटीज़ जो होते हैं वो लोग होते हैं मतलब are two halves of a society related by descent, मतलब एक ज़ात है ना जो, उसके अंदर भी फर्दर टाइप्स होती हैं, आगे भी मुख्तलिफ टाइप्स होती हैं एक ज़ात की। तो वो जो एक ही ज़ात के अंदर मुख्तलिफ ज़ात की टाइप्स वाले लोग होते हैं ना, वो क्या करते हैं, उनको पता तो होता है कि आपस में इनका रिलेशन अभी नहीं है, लेकिन हाँ क्योंकि इनकी ऊपर जो ज़ात है जिसके अंदर आगे जो टाइप्स निकल के उनकी ज़ात बनी है, तो वो ज़ात है वो एक ही है, मतलब इनके आबाओ अजदाद आपस में सेम ही थे, जिसकी वजह से वो आज जो है ना उनकी ज़ात इस तरह पहचानी जाती है। आगे है बाइलैटरल डिसेंट। बाइलैटरल डिसेंट के अंदर क्या है कि माँ बाप की साइड से जो भी हिस्सा बनता है वो बच्चों में इक्वली डिवाइड हो जाता है इसके अंदर ये। लेकिन जो डबल डिसेंट है उसके अंदर क्या होता है कि पेर माँ की तरफ से जो प्रॉपर्टी है, पैसे वगैरह और जो लाइव स्टॉक है, मतलब कि जो मवेशी वगैरह हैं, वो माँ की तरफ से आते हैं, जो मूवेबल चीज़ें होती हैं, और बाप की तरफ से जो नॉन मूवेबल मकान हो गया, ज़मीन वगैरह हो गई, वो बाप की साइड से मिलती हैं। ये दुनिया में सिर्फ पाँच परसेंट ही होता है और ये सिस्टम जो है याकू है नाइजीरिया में इलाका, उसके अंदर ही हो रहा है फ़िलहाल। ये प्राइमरी किनशिप सिस्टम ये क्या होता है, इसके अंदर पहला है एस्किमो। एस्किमो को हम देखते हैं, ये एक बटा दस हिस्सा जो है दुनिया का ना एस्किमो पर मुश्तमिल है। इसके अंदर क्या होता है कि इन इन्वॉल्व बायलैटरल डिसेंट, मतलब या माँ की तरफ से होगा या बाप की तरफ से होगा, मतलब दो या दोनों की तरफ से होगा, किसी भी साइड से हो सकता है बायलैटरल जो है, मतलब दोनों साइडों से।
They mostly belong to nuclear family, ये ज़्यादातर न्यूक्लियर फैमिली से बिलोंग करते हैं। न्यूक्लियर फैमिली मतलब कि जिसके अंदर अम्मी अब्बू और बच्चे ही होते हैं सिर्फ, मतलब ज़्यादा उनके वालिद या चचा चचा चाची वगैरह ये फुप्पो वगैरह ये लोग नहीं होते। हवाइन है, अगला है हवाइन, ये are found in the third of world societies. इसके अंदर क्या होता है कि एक ग्रुप के लोगों को, एक लोग, एक जेंडर के लोगों के लिए सेम टर्म इस्तेमाल की जाती है। मसलन ये लोग ऐसा करते हैं कि माँ का लफ्ज़ जो है ना सिर्फ माँ के लिए इस्तेमाल नहीं होता, बल्कि खाला को भी माँ कह देते हैं, ये सेम जेंडर है, फुप्पो को, फुप्पी को भी माँ कह देते हैं। कज़न्स हो गए, इनको जिस तरह बहन भाई होते हैं आपस में, इस तरह कज़न्स को भी भाई कहते हैं और फीमेल होगी तो इसको बहन कहेंगे। इस सिस्टम को एम्बीविलेंट एम्बीविलेंट सिस्टम कहते हैं। ये लोग जो होते हैं ये जॉइंट फैमिली सिस्टम पर फोकस ज़्यादा करते हैं, जॉइंट फैमिली सिस्टम में ये लोग ज़्यादा रहते हैं, मतलब इकट्ठे रहते हैं, चचा चाची फुप्पो सब लोग इकट्ठे रहते हैं। आगे है आयरोकुअस। आयरोकुअस के अंदर क्या है, फोकस ऑन यूनिलीनियल डिसेंट, मतलब अम्मी या अब्बू दोनों तरफ से, दोनों की तरफ से ये पहचाने जा सकते हैं। दोनों में से इनका मानना यह है कि मुख्तलिफ लीनिएज के लोग मुख्तलिफ ग्रुप से ताल्लुक़ रखते हैं। आगे है सुडानीज़। सुडानीज़ जो है इसको फर्स्ट टाइम जिस कंट्री में स्टार्ट हुआ था ना ये, तो उसी कंट्री के नाम से इसका नाम रख दिया गया है। इसमें हर रिश्ते को मुख्तलिफ नाम से पुकारा जाता है। ओमाहा, ओमाहा के अंदर क्या होता है, ये बड़ा पेचीदा सा सिस्टम है। इसके अंदर क्या है कि अब्बू की साइड से पहचाने जाते हैं लोग, अम्मी की साइड से लोग बिल्कुल भी पहचाने नहीं जाते, उनको बिल्कुल प्रेफर नहीं किया जाता वहाँ से। अब्बू के भाई को अब्बू, कज़न को भी भाई या बहन कहा जाता है, लेकिन माँ के साइड वाले कज़न को कोई और टर्म दी जाती है। और क्रो जो है जस्ट ऑपोजिट टू ओमाहा है, मतलब कि माँ की साइड से बच्चे को पहचाना जाता है। आगे किनशिप डायग्राम है, ये इंपॉर्टेंट एक देख लें, एमसीक्यूज़ के हवाले से मैं आपको बता देता हूँ। इसके ऊपर लिखा तो नहीं हुआ लेकिन ये मैं जूम कर रहा हूँ, ये देखें आप, लिख लें, कॉपी पेंसिल उठाएं और लिख लें। ये जो सर्कल है ये फीमेल को ज़ाहिर कर रहा है और ये जो ट्राई एंगल है ये मेल को ज़ाहिर कर रही है। इक्वल का साइन जो है बीच में, इसका मतलब है मैरिड टू, ये भी लिख लें, इक्वल का साइन का मतलब है मैरिड टू। ये जो नीचे लाइन सीधी आ रही है ना, इसका मतलब है पेरेंट्स, मतलब पेरेंट्स से नीचे आगे रिलेशन जा रहा है, इसका मतलब है। और नीचे जो ब्रैकेट देख रहे हैं जिसके थ्रू ट्राई एंगल और सर्कल को जोड़ा हुआ है, मतलब इसका मतलब है सिबलिंग्स ऑफ सिबलिंग्स, मतलब इनके सिबलिंग्स हैं, ये ये चीज़ ज़ाहिर कर रही है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का लेसन समझ आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, टिल then take care, अल्लाह हाफिज़।